अगर आप हर दिन के जरूरत के लिए और डेली राइड के लिए एक सिंपल लो मेंटेनेंस बाइक धून रहे है जो कम बजट में आए तो बज़ाज सिटी हंड्रेड आपके लिए एक बहतर बाइक हो सकती है ये बाइक अपनी कमफर्ट, डूरेबिलिटी और माइलेज के लिए फेमस है और आज हम इसी के सिटी ड्रेड का के अस मॉडल यानि किक स्टार्ट मॉडल का वॉकराउंड करेंगे ये बाइक अंटी स्कीट टेकनोलोजी के साथ आती है जो कमबाइन ब्रेकिंग यानि कॉम्बी ब्रेकिंग सिस्टम के जैसी ही है यानि अगर आपने वाला ब्रेक दबाएंगे तो पिछला टायर का ब्रेक भी एक साथ ही एंगेज होगा सामने की तरफ आपको normal telescopic folks मिलते है with reflectors इस bike में आपको alloy wheels और spoke wheels दोनों के ही option available है with tube tire and 130 mm drum brake आगे की तरफ आपको glossy finish में mud guard मिलेगा सामने की तरफ आपको basic headlamp setup मिलता है और indicators जो है वो भी normal indicators है जो नाकी flexible है और clear lens भी नहीं है नीचे की तरफ आपको crash guard यानि की lag guards भी available है जो गाड़ी crash होने के समय आपके पैरों को और engine को damage होने से बचाएंगे ये गाड़ी जो है वो kick start model है यानि की इसमें कोई भी self start का option available नहीं है आप चाहे तो self start वाला option भी ले सकते है ये है इसकी kick ये है इसका brake lever जो बाकी की commuter segment की bikes के जैसा ही है ये है rider footrest जो fixed है और ये है आपका pillion footrest जो foldable है bike का exhaust जो है उस पे blacked out treatment किया गया हुआ है ये engine काफी सालों से market में available है और काफी durable भी है ये engine 4 stroke air cooled single cylinder 99.27 cc engine है which comes with 4 speed manual transmission gearbox जो generate करता है max power of 8.2 ps and max torque of 8.05 newton meter ये bike जो है वो bs4 model है ना कि bs6 model क्योंकि showroom में bs6 model जो था वो available नहीं था पर इसमें एक catalytic converter के add होने के अलावा कुछ भी और changes नहीं है bike की rare side में आपको dual suspension setup मिलता है जो आपको काफी comfortable ride provide करता है और छोटे बड़े सभी bumps अब्जॉब कर लेता है ये है पीचे की तरफ का सारी guard और ladies footrest बजा CT 100 4-speed manual transmission gearbox के साथ आती है जो आपको normal city rides में अच्छा कासा mileage निकाल के दे सकती है ने low weight की वज़े से इस bike को आप traffic में आसाने से flick कर सकते है पर ये bike जो है वो highway purpose के लिए बिल्कुल ही नहीं बनी है क्योंकि इसमें दिये गए soft suspensions आपको comfort तो अच्छा दे देते है पर highway में stability loose कर देते है पीचे के turn signals और tail light भी non LED है गाड़ी का chain drive covered होने के कारण इसमें किसी भी periodic chain cleaning loop की ज़रूरत नहीं है ये है इस गाड़ी का center stand और इसका side stand जो काफी steady है इस bike में आपको 10.5 लिटल का petrol tank दिया गया है और ये single piece seat के साथ आती है जो rider और pillion दोनों को ही काफी comfort देती है bike के tank पर आपको city के graphics भी available है bike के rear view mirrors जो है वो काफी wide view दे देते है handle bar की तरफ नजर डाले तो आपको standard quality के switch gears मिलते है horn, turn indicators, upper and deeper ये सब भी normal चीज़े आपको इस bike में available है और pass light भी available है इस bike में cost cutting के लिए बहुत सारी चीज़े जो है वो missing है जैसे कि disc brake, led head lamp, fuel gauge, dtsi engine और self start ये सबी चीज़े ना होने के कारण ये bike जो है वो आपको काफी सस्ते में मिल जाती है आगे instrument console की तरफ बढ़े तो आपको यहाँ पर सिर्फ गाडी की speed, auto meter, बजाज का logo, neutral indicator, left and right indicator and high beam indicator यही चीज़े मिलती है इसमें आपको कोई भी fuel gauge meter नहीं मिलता review की गई ये bike BS4 model है, BS6 model bike showroom में ना होने की कारण हम उसका review नहीं कर सकें बजाज CT100 BS6 model का X showroom price है 50,000 रुपीज और on road price in Goa है 64,000 रुपीज तो आज के review में बस इतना ही, मैं आपसे मिलूंगा अगली वीडियो में, तब तक के लिए stay safe, stay home and always wear helmet while riding and seatbelts while driving है